हेलो वेलकम बैक दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों आज का वीडियो PM Awas Yojana ग्रामीण के अंतर्गत जो आवास प्लस है उसी के संबंध में होगा, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आप लाभार्थियों को बताऊंगा कि जो भी लाभार्थी आवास प्लस के तहत 2022-23 के अंतर्गत जो है PM Awas Yojana ग्रामीण का लाभ लेना चाहते हैं, उन सभी लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है। तो दोस्तों सूची अपलोड करने की तिथि भी घोषित हो चुकी थी, पहले इससे पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को बता भी दिया था, और इसी को लेकर अब आवास प्लस की जो रजिस्ट्रेशन है उसे शुरू कर दिया गया है। तो दोस्तों किस तरीके से आप जो है ऑनलाइन आवास प्लस के लिए रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, वो भी अपने प्रखंड में जाके, तो पूरा स्टेप बताऊंगा दोस्तों, पूरा प्रोसेस बताऊंगा, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा ताकि एक एक स्टेप जो है आप लोगों को समझ में। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, और उससे पहले आप सभी से अनुरोध करते हैं, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा दे ताकि आगे आने वाली हर वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता देता हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं फिर से PM Awas Yojana ग्रामीण के वेबसाइट पर आवास प्लस के जो पेज है उसे ओपन कर दिया गया है। आवास प्लस का जो रजिस्ट्रेशन पेज है यहाँ पर आप देख सकते हैं, और Awas plus registration Aadhaar updation and upload of consent form का जो यहाँ पर पेज है उसे ओपन कर दिया गया है। यहाँ पर लॉगिन करके अब जो है फिर से ब्लॉक स्तर पर जो पदाधिकारी होंगे वो यहाँ से रजिस्ट्रेशन कर सकेंगे। तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको जो फॉर्म होता है PM Awas Yojana ग्रामीण जो आवास प्लस के तहत रजिस्ट्रेशन होता है, उसका उस फॉर्म को भर के सारे दस्तावेज ले जाके आपको अपने मुखिया से जो है साइन करा के ब्लॉक में जमा कर देना है। और वहाँ पर जब रजिस्ट्रेशन होगा तो वहाँ से जो है आपका भी नाम जो है PM Awas Yojana ग्रामीण आवास प्लस की सूची के लिए रजिस्टर्ड कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये आवास प्लस के तहत अंतर्गत जितने भी लाभार्थी आएंगे उन सभी लाभार्थियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर आ चुकी है, क्योंकि रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है। आप भी अपने पंचायत कार्यालय या फिर प्रखंड कार्य या फिर प्रखंड कार्यालय में जाके रजिस्ट्रेशन करा ले, ताकि आगे आने वाले समय में जब 2022-23 के तहत PM Awas Yojana ग्रामीण का लाभ मिलेगा तो सबसे पहले आपको इस योजना का लाभ मिले। धन्यवाद।